हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू पावर्प्राइंड गुरुजी इस वीडियो में हम डिसकेशन करेंगे एक बीओई इंटर्वु में पूछे जाने बाले बॉइलर से रिलेटेड एक तो आगे बनने से पहले सुन लेते हैं एक बॉइलर में क्या होता है और एक कभो होता है कुश्चन आपका समझ में आ गया एक बॉयलर में cold and corrosion जो term यूज होता है उसका मतलब क्या है और यह बॉयलर में कब होता है तो इस वीडियो में इस बिसे का उपर हम details में समझेंगे तो समझने के लिए वीडियो को skip ना करके अंते तक देखते रहिए यदि आप चैनल पर पहली बार आए है तो चैनल को subscribe जरूर किजिए यदि ये वाला वीडियो आपको पसंद आएगा तो इसको likes जरूर किजिएगा तो एक boiler में cold and corrosion जो tarm use होता है उसका मतलब क्या है उसको समझने के लिए हम थोड़ा basic से शुरू करेंगे ओके लॉंग शॉटडाउन के बाद जब एक boiler को cold light up किया जाता है तो क्या होता है जेनरली जो फ्लू ग्यास टेंपरेचर है boiler का स्टार्टिंग समय में कम रहता है ओके क्योंकि इनिचियल हम लोगों boiler को हीट शॉकिंग करते हैं जो भी रिफ्रेक्टोरी लगा रहता है और फिर जो स्ट्रेस है ट्यूब का उसको देखते हुए थर्माल शॉक ना हो boiler ट्यूब में वो सब चीज को ध्यान में रखते हम जो फाइरिंग रेट हैं धीरे धीरे बढ़ाते जाते हैं कोड लाइट अब में तो उस समय जिनरली जो boiler का जो फ्लूगयास टेंपरेचर है कम रहता है एक कम टेंपरेचर रहने वाला फ्लूगयास boiler में कब प्रोब्लेम क्रियेट करेगा नजब जो फ्विल हम फाइरिंग कर रहे हैं यदि उसमें सल्फर का परशंटेज जादा रहेगा क्योंकि कमबूशन प्रड़क में जो सल्फर लिकलता है वो यानिकि सल्फर डाइयोकसाइड ये मोश्चर के शायट फ्लूगयास में जो मोश्चर रहेगा उसके साथ मिलके सल्फरिक एशिट फर्मेशन करता है ये कैसे फर्मेशन होगा ना जब फ्लूगयास का टेंपरेचर सल्फर का डिवपन टेंपरेचर का बराबर होगा तब ये जो सल्फरिक एशिड है ये फर्मेशन होगा फ्लूगयास में और ये क्या करेगा ना जो भी ट्यूब से ये ट्यूब में ये एसीड आटाक करेगा सल्फुरिक एसीड फर्मेशन होने के बज़ा से बॉयलर का मेटल सर्फेस में जो कोरोजन क्रियेट होगा उसको कोल्ड एंड करोजन कहा जाता है क्योंकि ये जिनरली बॉयलर का कोल्ड लाइट अप का समय में फर्मेशन होता है मतलब उसका मैक्सिमम जो चांसे से ये बॉयलर का कोल्ड लाइट अप का समय में भी जादा होता है तो बॉयलर में कोल्ड एंड करोजन को एवोइड करने के लिए हम क्या कर सकते हैं ना नमबर वान में हम जो सलफर कंटेंट फुएल है जिस फुएल में सलफर कंटेंट कम हो उस टाइप का फुएल को हम यूज करेंगे नमबर टू में जो एपिएज या एर पिटर है उसको हम बाइपास करेंगे किस समय ना डियूरिंग लाइट अप क्योंकि यदि हम उसको सर्विस में रखेंगे तो वो भी फ्लूग यास का टेंपरेचर को कम कर देता है एर पिटर जब तक फ्लूग यास का टेंपरेचर सल्फर का डियू पॉइंट टेंपरेचर से ज़्यादा ना हो तब तक हम एर पिटर को सर्विस में नहीं लेंगे तो यह था मोटा मोटी थोड़ा इंफरमेशन एक बॉयलर में कोल्ड एंड करोजोन किसको कहते हैं उम्मिद करता हूँ दोस्तो इस वीडियो देखने के बाद आप कोल्ड एंड करोजोन के बारे में थोड़ा बहुत बॉल सकते हैं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद